My name is Monika Marwa, लोकी, जिसको हम घिया भी कहते हैं, बच्ची हो या बुड़े, कोई भी खाना पसंद नहीं करता, बैचारी लोकी भी सोसती होगी, कि मैं इतनी बुरी हूँ, कि मुझे कोई भी पसंद नहीं करता, तो चलो आज लोकी को थोड़ा शाही मेसूस कराती हैं, और बनात जाला, ब्रेड, पनीर, आलू, थोड़ा सा बेसन, लोकी, वो भी बोईल की हुई, इसको कद्दू पस नहीं करना, इसको बोईल करेंगे, लस्त नदर का पेस्ट, प्याज वो भी लम्डे कटे हुई, टमाटर, दो हरी मिर्च, और इसमें खर्भूजे की बीच, सबसे पहल जाले हम लोकी, जो हमने वोय करके रखी है, इसको डालेंगे, इसके बाद इसमें हम 2-3 चमच, तलीर के डालेंगे, इसके बाद जो आलू यह थे हमने, इसको मैश कर लेना है, वर साथ ही 1-2 चमच, यह भी डालेंगे, इसके बाद इसमें थोड़ा सा धनिया पोड़र, गरम मसाला पोड़र, नमक, पेस्ट के पोड़ी, खरी में लाज मिष्ट, हलकाई सी खल्दी भी डालू है, और साथ में थोड़ा सा इसको बैंडिंग देने के लिए, बेसन, एक से बीर चमच, और एक चमच के प्री ओन फ्लार भी डालेंगे, अब हम इन सब्टी जोगो मिक्स करेंगे, अब हम इसके पोफते बनाएंगे, अब हमारे कोफते बन गे हैं, अब हम इसको फ्राइ करेंगे, फ्राइ करने से पहले इन कोफतों को जो हमने ब्रेड का चूरा बनाया था, उसके उपर कोट कर देना है, एक ऐसे ही हम सारे कोफतों को कोट कर लेंगे, अब हम एक एक करके कोफते तेल में डालेंगे, जैसे आप देख रहे हैं, अब हमारे कोफते ब्राउन होने शुरूर हो गए हैं, अब इनको एक बाट से विटा देंगे, जिससे ये नीचे से भी ब्राउन हो जाएं, इनको एक करके निकाल लेंगे, ऐसे हम सारे कोफतों को बाट, अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसको गरम होने देएंगे, इसके बाट इसमें जीरा डालेंगे, जीरा बस थोड़ा सा ही डालना है क्योंकि ये ग्रेवी को काला कर देता है, इसके बाट तेज उखता, दो इलैची, एक से दो दालचीने के टुकड़े, दो दालेंगे अब हम इसमें लंबे कटे हुए प्यास दालेंगे तो इसको फोड़ा सा प्राई चाहेंगे 2-3 मिनिट को हम चलाते रहेंगे 2-3 मिनिट को चलाएंगे जिससे एक जब कर ये बॉल्डन ब्राउन ना हो जाए इसके साथ ही हम दो कटे हुए टमाटल डाल देंगे और एक से दो हरे मित भी कटी हुए डाल देंगे अब इसके साथ ही लस्टा नदर का पेस्ट जालेंगे और साथ ही उसको हम मिक्स कर देंगे अब मैंने मसाला निकालकर इसको मिक्सी में डाल दिया है। इसके साथ ही हम जो कर भूजे के बीज हमने लिए थे वह भी डाल देंगे वह भी इसके साथ मिक्स हो जाएंगे अब मैंने मसाला निकालकर इसको मिक्सी में डाल दिया है। अब हम इसकी एक फाइन सी ग्रेवी तियार कर लेंगे। मसाला पिसने के बाद इस तरह से दिखाई देगा। कडाई में थोड़ा सा तेल लेकर इसको गरम करना है। इसके बाद हमने जो मसाला प्यार किया है वह हम इसके अबलब दाव देंगे। में हम थोड़ी सी लाल मिरच जितना आपको तीखा पसंद है। और हाफ टीश्पून खलवी डालेंगे। हाफ टीश्पून अमचुल पॉड़, बन टीश्पून गरब साला, बन टीश्पून धनिया बॉड़, टेस्ट के पॉड़ी नमग। अब हम चार से पांच मिनट इसको चलाएंगे जब तक ही कच्चा पान नमसालों का दूर ना हो जाए। तब तर इसको हम चलाते रहेंगे। अब एक चम्मच के तरीब इसके अंदर मलाई डालेंगे। और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। अब हमारी ग्रेवी बनकर त्याय रहे हैं। अब हम प्लेटिंग करेंगे। अब हम इसके अंदर खॉफते ग्रेवा के अंदर डालेंगे। और इसके ऑपर भी थोड़ी सा क्रेवी डालेंगे। अब ये हमारे कैुफते बनकर त्यार हैं, अगर आपको मेरे कॉफते पसंद आते हैं तो प्लीस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जुरूर कीजिए। इसको यह तो नान के साथ या किसी भी चीज़ के साथ आप रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं।